लोकसभा चुनाव से पहले मध्य प्रदेश में बिजली गुल होना चर्चा का विषय बना हुआ है। इस मुद्दे को लेकर जहां बीजेपी कांग्रेस को घेर रही है तो वहीं कांग्रेस इसे साजिश करार दे रही है। इस सिलसिले में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने एमपीईबी के सीएमडी से मुलाकात कर शिकायत की। देखिए रिपोर्ट। चुनाव से पहले एमपी में बिजली का मुद्दा छाया हुआ है। प्रदेश में बिजली सरप्लस है, बावजूद इसके कटौती हो रही है। बीजेपी मुद्दा बनाकर सरकार को घेर रही है, जिसके कारण सरकार की जमकर किरकिरी हो रही है। हद तो तब हो गई जब indore में कमलनाथ सरकार के कैबिनेट मंत्री जीतू पटवारी और सज्जन सिंह वर्मा पार्टी कार्यालय में कार्यकर्ताओं की बैठक ले रहे थे और बिजली गुल हो गई, जिसके दूसरे दिन कांग्रेस कार्यकर्ता एमपीईबी पहुंचे और शिकायत की। राज्य विकास केंद्र के अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने इसे साजिश बताया और कार्रवाई करने की मांग की।
लगातार अघोषित विद्युत कटौती किसी साजिश के तहत की जा रही है। यह बात प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ जी ने भी आठ दस दिन पूर्व कही थी। लगातार अघोषित विद्युत कटौती कटौती से आम जनता परेशान हो रही है। हमने आज जो है यहाँ पर उच्च अधिकारी पुष्प जी से मुलाकात करी, एमडी जी से हमने समय लिया था, वो नहीं आ पाए तो हमने उनसे मुलाकात की और मांग की है कि जो है ऐसे लोगों को चिन्हित किया जाए, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से आपके अधिकारी और कर्मचारी जुड़े हुए हैं जो बार बार स्विच ऑफ कर रहे हैं। ऐसी हमारे पास लगातार जानकारी है। ऐसे लोगों को चिन्हित करके कार्रवाई करें। आ, कल भी जो है राजबाड़ा क्षेत्र और कई जगह जो है लाइटें नहीं थी। राजबाड़ा, तिलक नगर, छतरी बाग और और भी क्षेत्र हैं जहां लगातार अघोषित विद्युत कटौती की गई, जिसकी जानकारी हमारे प्रदेश के मंत्री श्री जीतू पटवारी और सज्जन सिंह वर्मा ने उच्च अधिकारियों से बात की कि लगातार ये घटना क्यों हो रही है। तब उन उनकी शिकायत पर चौहत्तर लोगों पर कई कई अधिकारियों पर जो है कार्रवाई, कर्मचारियों पर कार्रवाई की है की गई है जो ला, लापरवाही कर रहे हैं। और हमने जो है यहाँ मांग करी है कि ऐसे लोगों को चिन्हित किया जाए जो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं कहीं ना कहीं।
कौन लोग हैं, कुछ नाम है आपके पास इसमें?
नाम हम निकाल रहे हैं, नाम निकाल रहे हैं। अभी तो जिम्मेदारी उनको दी, नहीं तो हम तो नाम दे ही देंगे निकाल के। उनने कहा कि हम जल्दी निकालेंगे, हम ही बता देंगे तो फिर वो क्या करेंगे। फिर हम हम जो है उनसे पूछेंगे कि कितने नाम निकाले आपने।
आपका नाम?
देवेंद्र सिंह यादव, प्रदेश अध्यक्ष।
वहीं बिजली विभाग के आला अधिकारियों का कहना है कि प्राकृतिक कारणों से बिजली कट रही है। वहीं उन्होंने कहा कि जानबूझकर कोई भी कर्मचारी बिजली नहीं काट रहा है।
नहीं, इस तरह की कोई बात नहीं है, लेकिन जो प्राकृतिक कारणों से विद्युत कटौती, अभी कटौती तो नहीं, लेकिन जो ट्रिप वगैरह हुए थे उसमें सिस्टम काम कर रहा है और भविष्य में समस्या नहीं हो इसके लिए सभी अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं। नहीं, ऐसा बिजली तो ऐसी प्रक्रिया है कि जिसमें ट्रिपिंग हो जाता है और अभी तीन चार दिन से लगातार जो प्राकृतिक हवाएं तेज चलती रही उसके कारण कहीं सिस्टम में इश्यूज थे। ऐसा कोई एविडेंस सामने नहीं है कि जानबूझ कर कोई विद्युत कटौती की जा रही है। ये तो सभी अलग अलग जिलों में अलग अलग लोगों ने जैसी कार्रवाइयाँ की है, जो फास्ट एक्शन होना चाहिए उसके हिसाब से अगर किसी ने नहीं की है, कोई लापरवाही नहीं की है तो उसमें कार्रवाइयाँ हुई हैं।
जो मांग इन, इन लोगों ने की है उस पर क्या एक्शन किया लिया जाएगा?
उस जो भी विद्युत आपूर्ति से रिलेटेड इशू आते रहते हैं उस पर हम लोग कार्रवाई करते रहते हैं।
सर कौन कौन से क्षेत्रों में कटौती की गई थी?
नहीं, अब ये तो कोई भी अपनी शिकायत तो आके बताता है, हम लोग तो टेक्निकली उसको एग्जामिन करते हैं और जहाँ भी विद्युत जाती है उसको ठीक करते हैं।
बता दें कि मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इसे गंभीरता से लेते हुए ऊर्जा मंत्री, प्रमुख सचिव ऊर्जा और बिजली कंपनियों से एक महीने के अंदर जवाब मांगा है, जिसके बाद कंपनी ने शुक्रवार को लापरवाही बरतने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए कार्यपालन यंत्री, सहायक यंत्री, कनिष्ठ यंत्री और लाइनमैन समेत पिचासी अधिकारियों कर्मचारियों को सस्पेंड और आउटसोर्स के उनबे कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया। Bureau report, MP news, Indore.